हेलो डियर, वेलकम बैक, मैं प्रिएंगा चोदरी और आज किस वीडियो मोडूल में हम पढ़ने वाले हैं संस्कृत ग्रैमर का टोपिक, स्टोरी जी हाँ, आज किस वीडियो में मैं आपके लिए दो मित्र और भालू की संस्कृत में कथा लेकर आई हूँ जो कि सभी क्लासेज के लिए बहुत ही महत्पूर है और खासकर बोल्ड क्लासेज के लिए इस वीडियो में भी मैं उसी तरह से स्टोरी का हिंदियनवाद करती वे समझाऊंगी जैसे कि आपको संस्कृत के चैप्टर समझाती हूँ यह मैं कहूँ कि इस संस्कृत स्टोरी का हिंदी मीनिंग वर्ड टू वर्ड बताऊंगी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए Dear students मैंने इस स्टोरी को यहाँ पर उसी तरह से लिखा है जैसा कि आपसे एकजाम में पूछा जाता है और वो कैसे देखो सबसे पहले आपको help box दे दिया गया है ठीक है जिसमें कुछ words लिखे हुए है और नीचे आपको स्टोरी दे दी गई है पर कहीं कहीं पर इस स्टोरी में blank छोड़ दिये गई है जिसे help box की साहता से fill करना है तो यहाँ भी हम उसी तरह से करने वाले हैं और वो भी हिंदियनवाद के साथ तो देखिए Dear students अब से पहले help box में जो शब्द दिये गए है मैं उनका हिंदियनवाद बता देती हूँ आपको देखिए विश्वास है विश्वास जनम लोग व्रिक्षम पेड रिच्छ है भालू ग्रिहात घर से वनम वनको व्रिक्षात पेड से मृतम मरा हुआ सावधानतया सावधानी से व्रिक्षा आरोहनम पेड पर चड़ना तो डे श्टुनेंट्स गी हुए हमारे हैल्प बोक्स पे दिये गए वर्ट्स अब बात आती है स्टोरी की तो डे श्टुनेंट्स अब हम इसको फिल करते वे चलेंगे ठीक है देखिए एक दा द्वे मित्रे व्यापारम करतूम ग्रिहात निर्गतव ग्रिहात निर्गतव एक दा एक बार द्वे दो मित्रे मित्र व्यापारम व्यापार करतूम करने के लिए ग्रिहात घर से निर्गतव निकल गए एक बार दो मित्र व्यापार करने के लिए घर से निकल गई मारगे एकम गहनम वनम आसीद मारगे मारग में एकम एक गहनम घना वनम जंगल आसीद था रास्ते में एक घना जंगल था तव सावधान तया वनम पारियत है इसमे है तव वे दोनों सावधान तया सावधानी से वनम वनको पारियत है पार कर रहे इसमे है थे वे दोनों सावधानी से वनको पार कर रहे थे सहसा एक है, रिच्छ है आगत है, सहसा अचानक एक है एक, रिच्छ है भालू आगत है आगया, अचानक एक भालू आगया रिच्छाम आगत हैं द्रिश्टवा एकम मित्राम एकम व्रिख्षाम आरोहत व्रिच्छाम भालू को आगत हैं आता हुआ द्रिश्टवा देखकर एकम एक मित्राम मित्र एकम एक व्रिख्षाम पेड़ पर आरोहत चड़ गया भालू को आते देखकर एक मित्र एक पेड़ पर चड़ गया द्वीतिय है व्रिक्षा रोहना ने जानाती इसमें दूसरा पेड़ पर चड़ना नहीं जानता था। पर चड़ना नहीं जानता था। पर चड़ना नहीं जानता था। और उसे मरा हुआ मानकर चला गया। तदंतरम प्रत्मम मित्रम व्रिक्षात अवात्रत द्वीतियम चे उत्थाप्य आप्रिच्छत रिच्छत तव करने किम एक थेयत। तदंतरम इसके प्रत्मम पहले मित्रम मित्र व्रिक्षात पेड से अवात्रत उतर कर द्वीतियम दूसरे को चे और उत्थाप्य उठाकर आप्रिच्छत पूछा। रिच्छ है भालू ने तव तुम्हारे करने कान में किम क्या एक थेयत कहा है। इसके पश्यात पहला मित्र पेड से उतर कर और दूसरे मित्र को उठाकर पूछता है कि भालू ने तुम्हारे कान में क्या कहा। सह एवदत रिच्छ है मम करने एक थेयत यत स्वार्थी मित्रेशू कदापी विश्वास है ने करनी है। सह एवदत बोला रिच्छ है भालू ने मम मेरे करने कान में एक थेयत कहा यत की स्वार्थी मित्रेशू स्वार्थी मित्र पर कदापी कभी विश्वास है विश्वास ने नहीं करनी है करना चाहिए। वह बोला कि भालू ने मेरे कान में कहा कि स्वार्थी मित्र पर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। तो dear students ये थी हमारी संस्कृत में स्टोरी दो मित्र और भालू की। I hope आपको clear हो गई हो तो dear students यदी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like और share करना ना भूले। Thank you